Hello everyone, welcome to magic of examination YouTube channel. Last video में बहुत सारे बच्चों ने कमेंट किया कि सर forest का भी cutoff बताइए। तो देखिए, forest का cutoff जो है कई चीज़ों पर डिपेंड करता है, या किसी का भी cutoff कई चीज़ों पर डिपेंड करता है। जैसे सबसे बड़ी चीज़ है कि नंबर ऑफ़ सीटें कितनी थी, दूसरा यह रहता है कि कितने गुना लोगों का prelims निकलेगा। जो लोग नए हैं उनको मैं बता देना चाहता हूँ, जो 2020 का नोटिफिकेशन आया था उसमें 15 गुना लोगों को जो है ना वह क्वालिफाई किया गया था, लेकिन जो 2021 का है यहाँ पे 20 गुना लोगों को किया जाएगा। वीडियो को पूरा देखिएगा, एकदम जेन्युइन cutoff बताया जाएगा। लास्ट ईयर भी मैंने प्रेडिक्ट किया था, बिल्कुल सही था। दूसरा ये चीज़ आपको पता होना चाहिए कितने प्रश्नों को डिलीट किया गया है। तो पिछले बार की अगर बात की जाए तो सिर्फ पिछले बार बहुत सारे प्रश्न डिलीट हुए, 17 प्रश्नों को लगभग जो है ना वो सेकंड पेपर से ही डिलीट कर दिया गया था, क्योंकि वहाँ पे इंग्लिश के प्रश्न पूछे गए थे और इंग्लिश के प्रश्नों को कंसीडर नहीं किया जाता है क्योंकि सिलेबस में नहीं दिया गया है। सेम इसी तरह सिर्फ एक ही प्रश्न फर्स्ट पेपर से डिलीट हुआ था, तो मार्किंग अलग-अलग थी। तो आइए सबसे पहले मैं आपको जानकारी यहाँ पे भी दे देता हूँ कि ये जो नोटिफिकेशन मैं आपके सामने दिखा रहा हूँ उसको पहले देखिएगा। यहाँ पे क्लियर लिखा हुआ है कि 15 गुना विद्यार्थियों को जो है क्लियर किया जाएगा। ये देखिए यहाँ 15 गुना आपको दिख रहा है, नोटिफिकेशन आप डाउनलोड कर लीजिएगा। ये 2020 mppsc का है, जहाँ पे 20 गुना लो-, 15 गुना लोगों को क्वालिफाई किया गया था। अब 15 गुना लोगों को किया गया है तो ये भी ध्यान में रखना चाहिए कि सीटें उस बार कितनी थी। तो अगर सीट की बात की जाए पिछली बार की वैकेंसी में तो देखिएगा लगभग दुगुनी सीट, सीटें थी इस बार के कंपेयर में। सहायक वन रक्षक के 6 पद और क्षेत्रपाल के 105 थे, मतलब कि 111 पद जो थे टोटल थे। तो आपको क्या करना है, 111 गुणे 15 कर देंगे, इसका मतलब लगभग जो है ना 1600 के आसपास जाएगा। मैं आपको पूरी चीज़ें बताऊंगा, बस आप थोड़ा सा वीडियो पे बने रहें। तो ओवरऑल आपको समझ में आ गया कि पहले 2020 में लगभग 111 वैकेंसी थी और 15 गुना लोगों को क्वालिफाइड किया जाना था। इस बार की अगर वैकेंसी की हम बात करें तो आपको मैं बता दूं, ये इस बार की वैकेंसी का नोटिफिकेशन है। और यहाँ पे आप देखिए 8, 40 और 15, 48, 15, 63, 63 पदों पर भर्ती है। 63 गुणे 20 कर देंगे क्योंकि इस बार जो है ना 20 गुना लोगों को लिया गया है। तो सिंपल सी बात है, 63 गुणे 20 करेंगे तो लगभग छः दूनी बारह, साढ़े बारह सौ के आसपास जो है ना ये कैंडिडेट रहेंगे। पिछले बार का सबसे पहले cutoff देख लेते हैं। दो चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी कि सीटें कितनी थी और कितने लोग क्वालिफाई करेंगे।
पिछली बार देखिए तो दो सौ बासठ नंबर अनरिजर्व गया था, एससी का दो सौ अड़तालीस, एसटी का दो सौ बयालीस और ओबीसी का एक सौ चौवन, ईडब्ल्यूएस का भी एक सौ चौवन। अब देखते हैं इस बार का cutoff क्या हो सकता है। सबसे पहले मैंने पूरा चीज़ें आपको बनाई, इसको फिर से मैं बता दूं कि mppsc 2020 की बात की जाए, ठीक है, लास्ट ईयर 111 सीटें थी, 15 गुणा करूंगा सोलह सौ पैंसठ लोगों का लगभग cutoff क्लियर रहा होगा। पेपर वन में एक क्वेश्चन डिलीट हुआ था तो 198, पेपर टू में 17 प्रश्न डिलीट हुए तो 34 नंबर हट गए, तीन सौ चौंसठ में मार्किंग हुई थी, ध्यान रखिएगा। mppsc 2021 की बात की जाए तिरसठ सीटें हैं, 20 गुना लोगों को क्वालिफाई करेगा तो 1260, लगभग 1260 इस बार होगा, मान लीजिए 1300 हो सकता है जिन लोग के बराबर cutoff हो। इसका मतलब क्या है कि पिछले बार जो थे ना वो ज़्यादा लोग, लगभग 1.3 टाइम्स लोगों को जो है ना वो क्वालिफाई किया गया था। और टोटल पूर्णांक भी देखिए कितना था, तीन सौ चौंसठ। इस तीन सौ चौंसठ पूर्णांक में से ध्यान रखिएगा ये cutoff था, जो कि बहुत सारे चैनल बोल रहे हैं पिछले बार से फ़र्क नहीं पड़ेगा, दो चार नंबर आगे बढ़ जाएगा। अरे भैया पिछले बार जो मार्किंग हुई थी ना वो 364 नंबर में से हुई थी, इस बार आपको दो पाँच लगभग जो 390 नंबर है मार्किंग होगी, सिर्फ पाँच क्वेश्चन जो है ना वो डिलीट किए गए हैं, तो 390 में मार्किंग होगी इस बार, तो पूर्णांक ही बढ़ गया है, समझिएगा चीज़ों को, ठीक। mppsc यहाँ पे ये इस बार की मार 290 नंबर होगा। अब cutoff मैं आपको बता रहा हूँ, ये ध्यान रखिएगा। पिछले बार का cutoff की बात की जाए अगर तो ध्यान रखिएगा दो सौ बासठ गया हुआ था किसका, अनरिजर्व कैटेगरी का। कितने नंबर में से, तीन सौ चौंसठ में से, लगभग जो है ना बहत्तर परसेंट cutoff दिया गया था। अगर इस बार भी हम 390 का सिर्फ बहत्तर परसेंट के भी आसपास अगर करें ना तो ये लगभग जो है ना 290 और 300 के आसपास चीज़ें जाएंगी, ठीक है। लेकिन ये ध्यान रखिएगा इससे भी ज़्यादा भी cutoff हो सकता है। इसका 390 का बहत्तर परसेंट लगभग तीन सौ, सॉरी, दो सौ अस्सी आता है, ठीक है। तो 280 से cutoff ज़्यादा इसलिए रहेगा क्योंकि ये भी ध्यान दीजिएगा कि पिछले बार जो थी ना सीटें थी ज़्यादा थी, और आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि पिछले बार जो है ना सोलह सौ पैंसठ लोगों का prelims क्वालिफाई हुआ था, जबकि इस बार लगभग तेरह सौ, बारह सौ साठ, मतलब हो सकता है बहुत सारे लोगों का सेम सेम रहते हैं, तो मैक्सिमम 1300 लोगों का ही क्वालिफाई हो सकता है। तो ये ध्यान रखिएगा दो चीज़ें हैं, पहला तो पूर्णांक बढ़ गया तो cutoff भी बढ़ जाएगा, दूसरा नंबर ऑफ सीटें इस बार घटी है तो cutoff और होगा। लेकिन फिर भी अगर देखा जाए आपको कि इस बार देखा जाए हिंदी के बहुत सारे प्रश्न थे जो कि सामान्यतः टफ लगे थे, पिछले बार हिंदी पूछी ही नहीं गई थी, तो वही मैथ, रीजनिंग और केस स्टडी के दम पे चीज़ें क्लियर हो गई थी, मतलब हिंदी व्याकरण नहीं पूछी गई। इस बार हिंदी व्याकरण भी थी और थोड़ा टफ लेवल की ही थी, सामान्य नहीं थी। तो फिर भी cutoff जो है ना वह 290 से 300 के बीच में forest कैटेगरी के लिए जनरल मेल का रहेगा। एससी का दो सौ छिहत्तर से दो सौ चौरासी, एसटी का दो सौ बहत्तर से दो सौ अस्सी, ओबीसी का दो सौ बयासी दो सौ नब्बे और ईडब्ल्यूएस का भी सेम दो सौ बयासी से दो सौ नब्बे। ध्यान रखिए cutoff इससे हाई ही रहने वाला है, कम नहीं जाएगा, क्योंकि नंबर ऑफ सीटें कम हैं, पेपर का लेवल भी देखा जाए तो पिछले वाले कंपेयर से कम था। ठीक है, तो जो लोग इसके आसपास हैं तैयारी चालू कर दें। forest के लिए आपको पता होना चाहिए फिजिकल भी होता है, साथ में इंटरव्यू के बाद तीन गुना लोगों को बुलाया जाएगा आपको। तो ध्यान रखिएगा, किसी भी प्रकार की आपको इन्फॉर्मेशन forest रिलेटेड चाहिए तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं। मैंने 2017 का forest इंटरव्यू दिया हुआ है। ओके, चलिए, अगर कोई आपको डाउट हो तो ज़रूर पूछिएगा। बाय। और सभी लोग अपने मार्क्स ज़रूर कमेंट करें कि किसके कितने नंबर आ रहे हैं, ताकि और आपको अंदाज़ा लग सके। और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकॉन भी बजाइए ताकि जब वीडियो डालूँ तो आपको पता चल जाए। Thank you.